नमस्कार दोस्तों, मैं कृष्ण कुमार आप सभी का हमारे YouTube channel First Sight Education पे स्वागत करता हूं। साथियों, Hssc के द्वारा हाल ही में एक बहुत बड़ा कदम उठाया गया है। तो भाई न्यूज़ देख लीजिए क्या है भाई, आपकी कमांडो की ज्वाइनिंग थी जिसके अंदर भाई 24 उम्मीदवार अपनी ज्वाइनिंग करने नहीं पहुंचे। इसके साथ में 8 जो विद्यार्थी हैं वो क्या हैं, वो संदिग्ध मिले हैं। जैसा कि Hssc के चैयरमैन ने पहले ही बताया था कि कुछ जो उम्मीदवार हैं वो संदिग्ध लग रहे हैं हमें, इसलिए हमें बायो ज्वाइनिंग के समय बायोमेट्रिक करने की आवश्यकता है। और बायोमेट्रिक का जो फैसला लेने के बाद कुछ उम्मीदवार ज्वाइनिंग करने ही नहीं पहुंचे भाई, और कुछ की बायोमेट्रिक नहीं मिली। तो भाई ये भ्रष्टाचार को रोकने में बहुत बड़ा कदम है भाई। देखिए भाई पूरी खबर क्या है बता देते हैं। इसके साथ में देखिए भाई, अगर हरियाणा पुलिस का जो मेल कांस्टेबल का है या फिर फीमेल कांस्टेबल का है, उसके अंदर भाई परसेंटाइल मेथड को थो, में थोड़ा सा अगर सुधार किया जाए तो वहाँ भी क्या है बहुत फेयर ज्वाइनिंग हो सकती है। अभी जो है, अभी क्या जो पैटर्न है उसके हिसाब से भाई कुछ स्टूडेंट है जो पढ़ने वाले हैं वो क्या है उनका सिलेक्शन रह गया है, और कुछ स्टूडेंट जिनके पास एक्स्ट्रा मार्क्स हैं उनका सिलेक्शन हो गया है। तो आप घबराइए मत, उसके अंदर भी बहुत जल्द सुधार होगा। अब दोबारा से क्या नाम है रिजल्ट रिवाइज होने के चांसेस बन रहे हैं। ठीक है भाई, तो ये पूरी खबर बता देते हैं क्या खबर है भाई। हरियाणा कमांडो की ज्वाइनिंग में 24 उम्मीदवार नहीं पहुंचे, 8 के बायोमेट्रिक संदिग्ध मिले। हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग की मुस्तैदी काम आई। देखिए क्या लिखा गया है, हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग की मुस्तैदी काम आ रही है। आयोग ने कमांडो के लिए पुरुष सिपाही पदों के लिए चयन सूची जारी की थी। इन चयनित उम्मीदवारों को की वीरवार यानी कि कल को भाई ज्वाइनिंग थी, और ज्वाइनिंग के समय भाई बायोमेट्रिक का फैसला लिया गया कि दोबारा से सिग्नेचर मैच किए जाएंगे, दोबारा से पीएसटी दस्तावेज सारे डॉक्यूमेंट चेक किए जाएंगे। तो इस फैसले से क्या हुआ कि जो फर्जी लोग थे वो क्या है अपनी ज्वाइनिंग लेने ही नहीं पहुंचे भाई। 24 जो हैं चयनित विद्यार्थी अपनी ज्वाइनिंग लेने नहीं आए और 8 क्या हैं संदिग्ध मिले हैं। तो बहुत बड़ा कदम है कि जो फेयर फेयर स्टूडेंट थे वो उन स्टूडेंट का क्या है, उन एस्पायरेंट का क्या हुआ है, सिलेक्शन हुआ है भाई। देखिए इसके साथ में और खबर भी है, दुर्गा वाहिनी के लिए दोबारा हाइट मापने पर 5 उम्मीदवार सफल हुई। एक मौका और दिया गया था भाई दुर्गा वाहिनी के लिए, तो उसमें 5 जो कैंडिडेट्स हैं और सफल हुई हैं हाइट मेजरमेंट के अंदर भाई। ठीक है, एएलएम के लिए दस्तावेज जांच में 150 उम्मीदवार नहीं पहुंचे। जो एएलएम के की जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन चल रही है उसमें 150 विद्यार्थी क्या है कि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन नहीं पहुंचे, गैर हाजिर रहे हैं भाई।
इसके बाद क्लर्क वेटिंग की सूची में समय लगेगा। स्वास्थ्य विभाग के पदों का परिणाम 28 फरवरी तक जारी होगा भाई, यानी कि स्वास्थ्य विभाग के पदों का परिणाम 28 फरवरी तक जारी होगा। तो ये सब क्या है कि दिया गया है। देखिए एक और खबर आई है, हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग के अध्यक्ष भोपाल सिंह खदरी ने दैनिक सवेरा से वीरवार को पूछा कि क्लर्क वेटिंग के उम्मीदवार बार बार पूछ रहे हैं कि उनकी सूची कब जारी होगी। तो इस तरह स्वास्थ्य विभाग के पदों के उम्मीदवार भी पूछ रहे हैं कि अंतिम परिणाम कब जारी होगा। अध्यक्ष ने बताया कि चूंकि क्लर्क वेटिंग के लिए सूची की वैधता सरकार ने 31 मार्च 2022 तक बढ़ा दी है, इसलिए इन पदों की सूची जारी होने में कुछ समय लगेगा, क्योंकि ऑप्शन बदलने का एक मामला आयोग के पास विचाराधीन है। उन्होंने कहा कि जहां तक स्वास्थ्य विभाग के पदों का अंतिम परिणाम की बात है, 28 फरवरी तक परिणाम आ जाएगा। उन्होंने कहा कि हर रोज आयोग की तरफ से किसी न किसी पद का परिणाम जारी हो रहा है, यानी कि भाई जो आपके रिजल्ट हैं वो जारी होने स्टार्ट हो गए हैं। अब हरियाणा पुलिस से सबसे जो बड़ी भर्ती है मेल कांस्टेबल की और फीमेल कांस्टेबल का, उसके अंदर परसेंटाइल का जो लफड़ा है वो ठीक हो गई, सबसे बड़ी बात ये है। ठीक है, तो ये बहुत अच्छा स्टेप है भाई। ज्वाइनिंग के समय भी क्या होनी चाहिए भाई, आपकी बायोमेट्रिक होनी चाहिए। तो यही खबर थी भाई। खबर अच्छी लगे तो भाई वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन का बटन ज़रूर प्रेस करें। धन्यवाद।